Hello guys, welcome back to my channel Pammi beauty world. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं रेज़र यूज्ड हेयर पर किस तरीके से आप अंडर आर्म waxing कर सकते हैं। फुल प्रोसीजर दिखाया जाएगा। और गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर firsttime विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर मोस्टली वीडियो armpit waxing और armpit shaving से रिलेटेड अपलोड हैं और मैंने काफ़ी सारी वीडियो अदर waxing से रिलेटेड भी अपलोड कर रखी हैं, जैसे full hand waxing, full leg waxing, tummy की waxing, कमर की waxing, फेस की waxing. तो प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल पर विजिट नहीं किया तो एक बार चैनल पर ज़रूर विजिट करें, काफ़ी यूज़फुल होने वाली है मैं वीडियो आपके लिए। और गाइज़, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मेरे क्लाइंट की एज है ट्वेंटी ईयर्स और ग्रोथ है इनकी यह वन मंथ की, और यह मोस्टली रेज़र यूज़ करते हैं तो इसलिए इनके हेयर्स जो हैं काफ़ी हार्ड हैं, यानी कड़क हो चुके हैं। और सबसे पहले हमने wax की एप्लीकेशन की है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से। wax हम यूज़ कर रहे हैं Rica की वाइट चॉकलेट wax, जो कि काफ़ी अच्छी wax है। अगर आपके पास भी कोई ऐसा क्लाइंट आता है जो रेज़र यूज़ करता है तो ऐसे में आप सिंपल wax का यूज़ करेंगे तो हेयर्स बीच में ही रह जाते हैं। अगर आप Rica wax का यूज़ करेंगे और आपका क्लाइंट अफोर्ड करता है तो आप Rica wax का ही यूज़ करें, क्योंकि उससे ईजिली wax हो जाती है और जो हेयर्स की जड़ें होती हैं वह बीच में नहीं टूटती। जबकि अब जब हम सिंपल wax का यूज़ करते हैं तो ऐसे में जड़ें बीच में ही टूट जाती हैं। wax की एप्लीकेशन हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से करनी है, चाहे आप कोई भी wax यूज़ कर रहे हो, सिंपल wax हो, Rica wax हो, Milky wax हो, एलोवेरा wax हो, हेयर डायरेक्शन के हिसाब से ही waxing स्ट्रिप wax लगाएं। waxing स्ट्रिप लगानी है, फिर आपने अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। ईज़िली इस wax से हेयर रिमूव हो जाते हैं। Rica wax को यूज़ करने के काफ़ी सारे बेनिफिट हैं। नंबर एक है कि इससे जो हेयर्स होते हैं बहुत ईज़िली रिमूव हो जाते हैं और कितने ही हार्ड हेयर्स हों निकल जाते हैं, बीच में नहीं छूटते। और इससे स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाती है और जो हेयर गेन आता है काफ़ी लेट आता है और जो हेयर आता है काफ़ी सॉफ्ट होकर आता है। तो Rica wax को यूज़ करने के काफ़ी सारे बेनिफिट हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से मेरे क्लाइंट की वन साइड armpit waxing हो चुकी है। अब कुछ हेयर्स इनके रह गए थे तो वहाँ पर हम उसी उसी पोर्शन पे wax लगाएंगे, क्योंकि जब हम Rica wax का यूज़ करते हैं तो आपने इस बात का हमेशा ध्यान देना है कि आपने इस wax की री एप्लीकेशन स्किन पर बार बार नहीं करनी, क्योंकि वन टाइम में तो Rica wax हेयर लेके आती है। अगर आप इसकी two to three time wax की एप्लीकेशन कर देंगे और पूरे में कर देंगे तो ऐसे में क्लाइंट की स्किन पील हो सकती है। तो आप इस बात का हमेशा ध्यान दें कि Rica wax की आप री एप्लीकेशन ना करें, क्योंकि वैसे तो क्या होता है Rica wax एक ही बार में बहुत अच्छे तरीके से हेयर निकाल देती है, पर रह जाते हैं तो केवल उसी पार्ट पर ही wax की एप्लीकेशन करें। फिर waxing स्ट्रिप लगाकर फिर से हमने waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है। सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो चुके हैं।
अब जितनी भी एक्स्ट्रा wax स्किन में लगी रह गई है उसे रिमूव करने के लिए हम यूज़ करने जा रहे हैं कोकोनट ऑयल का। कोकोनट ऑयल का यूज़ करके ही Rica wax को रिमूव किया जा सकता है। अगर आपके पास Rica wax की कंपनी का एक आफ्टर waxing जेल आता है वह है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं मोस्टली कोकोनट ऑयल का ही यूज़ कर सक करती हूँ और इससे ईज़िली जितनी भी एक्स्ट्रा wax स्किन में लगी रहती है वह रिमूव हो जाती है। देखिए कितने अच्छे तरीके से मेरे क्लाइंट की वन साइड armpit waxing हो चुकी है। अब हम आ गए हैं सेकंड साइड। सेकंड साइड भी इसी प्रोसीजर से waxing की जाएगी। अब हमने सबसे पहले हल्का सा कोकोनट ऑयल यानी नाम मात्र कोकोनट ऑयल स्किन पर लगा लिया है ताकि ईज़िली हेयर रिमूव हो जाए। अब इनके जो हेयर्स हैं काफ़ी हार्ड हैं, तो ऐसे में हेयर्स को रिमूव करना थोड़ा टफ भी होता है और हेयर की डायरेक्शन भी अलग है। तो ऐसे में आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि आपने छोटे-छोटे पैच बनाकर waxing करनी है, एकदम से सारी waxing नहीं करनी, क्योंकि अगर आप एकदम से सारे हेयर्स निकालने लगेंगे तो क्लाइंट को काफ़ी पेन होगा। क्योंकि जब भी आप रेज़र का यूज़ करते हैं तो हेयर्स की जड़ें काफ़ी मजबूत हो जाती हैं। तो आप इस बात का ध्यान दें कि आप छोटे-छोटे पैचेस में waxing करें। सबसे पहले हमने ऊपर वाले हेयर्स में wax लगाई है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से, यानी कि ऊपर की साइड इनके हेयर की डायरेक्शन थी तो उसी तरीके से wax की एप्लीकेशन की है। waxing स्ट्रिप लगाई है, रब किया है और अपोजिट डायरेक्शन में पुल कर दिया है। ईज़िली इनके हेयर्स रिमूव हो रहे हैं, पर हमने एकदम से सारे में कहीं wax की एप्लीकेशन नहीं की, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया है कि रेज़र यूज्ड हेयर जो होते हैं काफ़ी हार्ड होते हैं। तो ऐसे में आप क्लाइंट को ज़्यादा पेन ना हो तो इस बात का ध्यान रखते हुए छोटे-छोटे पैच में wax की एप्लीकेशन करें, जैसा कि हम कर रहे हैं। और इनके हेयर की डायरेक्शन भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की थी, तो इस बात का ध्यान रखते हुए भी wax की एप्लीकेशन अलग-अलग तरीके से अलग-अलग डायरेक्शन के हिसाब से की जा रही है। मोस्टली हेयर्स इनके रिमूव हो गए हैं। अब जो कुछ हेयर्स इनके बचे हैं वहाँ पर भी wax की एप्लीकेशन करेंगे। Rica wax का जब भी आप यूज़ करते हैं तो आपने इस बात का ध्यान देना है कि इसकी ज़्यादा ज़रूरत से मोटी लेयर नहीं लगानी और ना ही ज़्यादा पतली लेयर लगानी है, क्योंकि कई लोग सोचते हैं कि wax महंगी है तो पतली लेयर लगा दे। नहीं, पतली लेयर लगाने से भी यह wax बिल्कुल भी हेयर रिमूव नहीं करेगी, वह वहीं चिपकी ही रह जाएगी और स्किन में से उसे निकालना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपने उतनी wax की लेयरिंग करनी है जिससे कि हेयर्स बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाएं और हेयर्स पुल भी कर ले wax. ऐसा नहीं कि आप wax की बहुत ही ज़्यादा पतली लेयर लगा दें। मोस्टली हेयर्स इनके रिमूव हो चुके हैं। अब एक दो हेयर्स इनके यहाँ पर थे तो वहाँ पर हमने हल्की सी wax लगाई है, क्योंकि हम सारे में Rica wax की रीएप्लीकेशन नहीं कर सकते। मैंने आपको पहले ही बताया था कि आप Rica wax की रीएप्लीकेशन सारे में ना करें, क्योंकि इससे क्या होता है हमारी स्किन पील होने के चांसेस होते हैं अगर हम इस wax की रीएप्लीकेशन करते हैं। छोटा सा हेयर था, उसे रिमूव करने के लिए हमने wax लगाई है और waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है। ईज़िली सारे के सारे हेयर्स इनके रिमूव हो गए थे। डायरेक्शन डिफरेंट थी, हार्ड हेयर्स थे, फिर भी Rica wax तो Rica wax ही है।
उसके आगे सारी wax फेल हो जाती हैं और वह मोस्टली हेयर्स को निकाल ही लेती है, उसमें हेयर्स छूटने के बिल्कुल भी चांसेस नहीं रहते और क्लाइंट भी अफोर्ड कर सकता था, इसलिए हमने इनकी Rica wax की है। ईजिली इनकी wax हो गई है और कोकोनट ऑयल लगा दिया है। Thanks for watching my dear friends, thank you so much.